Profit and loss के फिफ्थ पार्ट में आज दो और क्वेश्चन टाइप को देखेंगे। पहला तो है सेम सेलिंग प्राइस वाले, बहुत स्टीरियोटाइप सवाल है, कई सालों से आते रहते हैं। इनको सॉल्व करने के दो तरीके हैं, तो दोनों तरीके मैं आपको बता दूंगा। और इसके अलावा एक रहेगा जहां पर हम लोग एलिगेशन लगा रहे होते हैं profit and loss के कई तरह के सवालों में, बहुत ईजिली उससे सॉल्व होता है। ये दोनों क्वेश्चन टाइप आज ही कर लेते हैं। सबसे पहले सेम सेलिंग प्राइस वाले सवालों को देखते हैं। कुछ इस तरह के ये रहेंगे, पहले ट्राई करो फिर इस पर डिस्कस करते हैं। एक व्यक्ति ने दो साइकिलें खरीदी इतने इतने की, और एक को इतने परसेंट प्रॉफिट पे बेच, लॉस पे, और एक इतने परसेंट प्रॉफिट पे बेचा। सेम है दोनों परसेंटेज। ओवरऑल profit loss का परसेंट बताना है। हेडिंग है सेम एसपी की, लेकिन यहाँ पे सेलिंग प्राइस सेम है नहीं दोनों का। ये जो सेवन जीरो थ्री फाइव है ये क्या है, कॉस्ट प्राइस है कि सेलिंग प्राइस है? ये सीपी है। तो अगर सौ रुपये की चीज़ पे, अगर मैं सौ सौ रुपये की दो चीज़ें खरीदूं, दो किताबें खरीदी मैंने सौ सौ रुपये की ना, एक को मैंने बेचा दस परसेंट के लॉस पे, मतलब नब्बे रुपये मुझे मिले। दूसरी को मैंने बेचा दस परसेंट के प्रॉफिट पे, एक सौ दस रुपये मुझे मिले। तो यहाँ पे मुझे दस रुपये का नुकसान हुआ, तो यहाँ पे मुझे दस रुपये का वापस क्या हुआ, फ़ायदा हो गया। तो नेट क्या हुआ यहाँ पे, कोई फर्क नहीं हुआ, नो प्रॉफिट नो लॉस। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ हो गई है। आ, क्यों सेम सेलिंग प्राइस मैंने डाला, क्योंकि सेम सेलिंग प्राइस के कुछ सवालों को सॉल्व करने का तरीका होता है, खासकर जब दोनों परसेंट सेम हो जाते हैं तो डायरेक्ट फॉर्मूला भी हम लोग लगा देते हैं। लेकिन यहाँ पे जो ट्विस्ट आ सकता है सिंपल सा, वो ये कि हो सकता है वो आपको सेलिंग प्राइस ना देके कॉस्ट प्राइस दे दे, जैसे यहाँ पे उन्होंने दे दिया। तो अगर एक ही एक एक आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस इतनी थी, दूसरे की भी इतनी थी, एक पे उतने परसेंट का लॉस और दूसरे पे उतने ही परसेंट का प्रॉफिट, तो दोनों में बेसिकली क्या होगा, इसका लॉस उसका प्रॉफिट दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, बस ये सेम सेलिंग प्राइस है या कॉस्ट प्राइस सेम है, थोड़ा सा एक बार सवालों में ध्यान रखना। सिक्सटी फोर, अब की बार सेलिंग प्राइस दिया है सेवन ट्वेंटी दोनों का।
6.25% लॉस। इस, इस तरह के सवालों करने के अपने पास दो मेथड होते हैं। पहला मेथड अगर पहले मैं आपको दिखा दूं तो दो केस अपने को दिए, एक प्रॉफिट का एक लॉस का। मान लेते हैं कि यहाँ पे गेन हो रहा है, यहाँ पे लॉस हो रहा है। तो जो भी यहाँ पे सेलिंग प्राइस दोनों का सेम है, तो हमें करना क्या पड़ता है, या तो रेशियो मर्ज करके उसको बना दें। ये पहला तरीका है कि the first one is sold at 25% profit, 25% का रेशियो इक्विवेलेंट होगा 1/4, प्रॉफिट के हिसाब से वो बन जाएगा 5/4। अब इस लॉस को अगर मैं देखूं तो 25% अगेन 1/4 लॉस का इक्विवेलेंट हो जाएगा 3/4। यहाँ पर है क्या, हम लोग हमेशा देखते हैं एसपी अपॉन सीपी, ऊपर वाला एसपी है, नीचे वाला सीपी है, ये सेलिंग प्राइस है, ये कॉस्ट प्राइस है। हम उन्होंने स्पेसिफिकली बोल दिया है कि each of the two horses is sold for इतना, मतलब सेलिंग प्राइस हमें दोनों का सेम करना है। तो सेलिंग प्राइस सेम करना है मतलब दोनों का टॉप सेम करना पड़ेगा। इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दो, इसको 3 से कर दो, इस वाले फ्रैक्शन को 5 से कर दो, तो जो हमारे एक्चुअल नंबर्स हो जाएंगे वो हो जाएगा यहाँ पे 15 और नीचे 12, यहाँ पे 15 और यहाँ पे मल्टीप्लाई बीच में तो 20। अब यहाँ पे भी 15, यहाँ पे भी 15, दोनों के सेलिंग प्राइस हमने सेम कर दिए। नीचे वाले उनके अलग-अलग कॉस्ट प्राइस हो सकते हैं, कॉस्ट प्राइस की तो कोई कंडीशन नहीं थी, तो यहाँ तक देख लिया। लॉस और परसेंटेज गेन हमें यहाँ पे निकालना है, तो ये जो फ्रैक्शन आ रहा है जस्ट इसी को यूज कर लेंगे। इस एक्चुअल वैल्यू की कहीं से कहीं तक कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर परसेंटेज में कोई भी चीज़ हमसे पूछी है, परसेंटेज प्रॉफिट और लॉस है ना, ये 720 ना हो के 723, कोई भी गंदा सा नंबर हो जाए कोई फर्क हमें नहीं पड़ने वाला। हमें बस रेशो में यहाँ पे उसका सेलिंग प्राइस सेम कर देना है। अब इसी रेशो का मैं यहाँ पे यूज़ कर लूँगा, तो टोटल अगर मैं, अ, अ, एस पी यहाँ पे देखूँ, या यहीं से वो निकाल लेते हैं, अपना डिफरेंस निकाल लेते हैं। यहाँ पे प्लस थ्री का गेन है, 3 यूनिट का गेन है, यहाँ पे 5 यूनिट का लॉस है, मतलब ओवरऑल उसे क्या हो रहा है, 2 यूनिट का तो लॉस हो रहा है, कितने पर, कितने पर, 20 और 12, इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा। कॉस्ट प्राइस पर होता है प्रॉफिट या लॉस, तो प्रॉफिट या लॉस तो कॉस्ट प्राइस पर होता है ना। ओवरऑल अपने को निकालना है तो 20 और 12 मतलब 32, इसका परसेंटेज निकाल देंगे, वही अपना आंसर हो जाएगा। तो ये वन अपॉन सिक्सटीन हो जाएगा, वन अपॉन एट होता है, अ, 12.5, उसका आधा कर देंगे 6.25। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है।
तो ये 720 का कोई फर्क नहीं पड़ा। ज़्यादातर कई तरह के सवालों में क्या होता है कि ये तो फिर भी कन्वीनियंट नंबर है, कई बार गंदा सा नंबर दे देते हैं, फिर वहाँ पे हमेशा फ्रैक्शन में ही फंसे रह जाएंगे। इनफैक्ट अगर परसेंटेज में पूछा है तो हमें कोई ज़रूरत नहीं है इस एक्चुअल वैल्यू की, जस्ट हम लोग रेशियोज का यूज़ करके इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो ये सबसे सही तरीका है इसे यूज़ करने का। अब जब भी सेलिंग सेम सेलिंग प्राइस वाले सवाल बने और ये जो परसेंटेज हो इस तरह के अच्छे अच्छे हों, बीस परसेंट, दस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तब हमेशा हम लोग इसी तरह से इसका यूज़ करेंगे। गेन लॉस दो यहाँ पे लिखेंगे उसका इक्विवेलेंट रेशो जो भी परसेंट दिया होगा इसके हिसाब से, और उसको मर्ज करके प्रॉफिट लॉस जो भी निकलता होगा वो सब कुछ निकाल लेंगे। ये एक तरीका है। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, इसी में मैं दिखा देता हूँ मिटा के, इसी इन्हीं तरह के सवालों को सॉल्व करने का। ये जो दूसरा वाला तरीका है ये ज़्यादातर काम आता है जब परसेंटेज गंदे दिए हों, सत्रह परसेंट, उन्नीस परसेंट, इस तरह का कोई अजीबोगरीब परसेंट दिए हो, तब वहाँ पे अगर हम इस तरह से करेंगे तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, बस बड़े बड़े नंबर्स को मल्टीप्लाई करना पड़ता है, वो एक प्रॉब्लम आ जाती है। दूसरा तरीका क्या हो सकता है उसको अगर बात करें, यहाँ पे लिख लेते हैं कॉस्ट प्राइस, यहाँ पे सेलिंग प्राइस, यहाँ पे प्रॉफिट या लॉस जो भी हो रहा होगा, यहाँ पे पहली क्वांटिटी, यहाँ पे दूसरी क्वांटिटी, मतलब पहला केस और दूसरा केस। पहले केस में क्या हो रहा है, पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, अब का एरो लगा देते हैं। दूसरे में ट्वेंटी फाइव परसेंट का यहाँ पे लॉस हो रहा है। ये चीज़ देख ली। अब इसमें हम लोग किस तरह से इसे लिखते हैं या लिख सकते हैं, आ, कोई भी एक कन्वीनियंट नंबर यहाँ पे चूज कर लो। मुझे पता है पच्चीस परसेंट मुझे यहाँ पे निकालना है, तो या तो मैं सौ के हिसाब से निकाल लूँ, वो मेरे लिए आसान हो जाएगा, या फिर पच्चीस परसेंट वन बाय फोर होता है। तो अगर मैं ये कहूँ कि आ, जो एक बेस है उसको मैं फोर मान लूँ, यहाँ पे साइड में लिख लेता हूँ फोर, फिर उस फोर का पच्चीस परसेंट से बढ़ाना है और फिर उसको मुझे पच्चीस परसेंट से यहाँ पे घटाना है। तो अब मुझे एक बार एसपी में और करना पड़ेगा, तो इसको फोर इंटू फोर कर लेते हैं जस्ट यहाँ पे। होगा क्या, कॉस्ट प्राइस की जगह यहाँ पे इस वाले स्टेप पे सीपी में मैं लिख रहा हूँ four into four multiply by, sorry इसको यहाँ पे उल्टा करके लिखना पड़ता है, इसको पच्चीस परसेंट से मुझे बढ़ाना है और वो पहले वाले को नीचे लिखना पड़ता है। ये थोड़ा सा याद करने वाली प्रॉब्लम हो जाती है, इसलिए इसको लीस्ट प्रीफर किया जाता है। पहला वाला तरीका सबसे सही है, फिर भी इसको जस्ट एक बार मैं लिख के बता देता हूँ आपको। सेलिंग प्राइस सेम करना है दोनों में, तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ से जो बढ़ के क्वांटिटी आती, मतलब बेस तो यहाँ पे फोर इंटू फोर लिया था, इसको मुझे पच्चीस परसेंट से बढ़ाना है तो इसको मैं लिखूंगा फाइव बाय फोर। अब ये जो इसी नंबर को मुझे पच्चीस परसेंट से घटा के जो लिखना है वो मैं ऊपर वाले इस तरह से क्रॉस बन जाता है वो, तो four into four multiply by पच्चीस परसेंट से घटाना है तो थ्री बाय फोर।
कुछ इस तरह से ना। तो यहाँ पे एक क्रॉस जाता है, नीचे के लिए जो वैल्यू थी वो यहाँ जाएगी, ऊपर के लिए जो वैल्यू थी वो यहाँ पे आएगी। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं यहीं पे। अपने को पता है चार वगैरह तो यार यहाँ से कट जाएगा, ये भी चार यहाँ से चला जाएगा। अपने पास जो वैल्यू बचती वो होती फोर इंटू थ्री और फोर इंटू फाइव, ये दोनों के क्या होगा, कॉस्ट प्राइस। सेलिंग प्राइस कैसे निकलता, अब ये कॉस्ट प्राइस निकल गया, अब मैं इसी डायरेक्शन में चलूंगा कि कॉस्ट प्राइस है फोर इंटू थ्री, उसको मुझे क्या करना है, पच्चीस परसेंट से बढ़ाना है, मतलब इसको मैं करूंगा फाइव बाय फोर। यहाँ पे इसका कॉस्ट प्राइस है बीस, फोर इंटू फाइव, इसको मुझे पच्चीस परसेंट से घटाना है तो इसको मैं करूंगा थ्री बाय फोर ना। क्यों मैं यहाँ पे फोर बाय फोर लिया, फोर इंटू फोर लिया था, क्योंकि एक तो इस स्टेप पे फोर से डिवाइड करना है, एक बार इस स्टेप पे करना है, इसलिए पहले ही उसको फोर इंटू फोर कर लिया। यहाँ आप सिंप्लीफाई कर दें, चार यहाँ से हटा दो, चार यहाँ से हटा दो। अगर नंबर के फॉर्म में देखें तो ये हो गया पंद्रह, यहाँ पर है बारह, तो प्रॉफिट यहाँ पे कितने का हो रहा है उसको, तीन का। यहाँ पे सेलिंग प्राइस हो गया पंद्रह, कॉस्ट प्राइस है यहाँ पे बीस, तो लॉस हो रहा है क्लियरली, एसपी कम है, कितने का लॉस है उसको, पाँच का। तो बात कुल मिला के वही आ गई जैसा हम लोग पहले कर रहे थे। नेट लॉस उसको हो रहा है माइनस टू का, कितने पर, यहाँ पे बीस और यहाँ पे बारह, तो वही अपना बत्तीस बन गया। दो को कैलकुलेट करेंगे बत्तीस पे, वो भी अपने को वही देगा। तो दो, इन दो तरीकों से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। पहला मेथड ज़्यादा बेटर है, बहुत फास्ट है, परसेंटेज कन्वीनियंट है, तो इजीली उसको यूज़ करेंगे। अगर परसेंटेज यहाँ पर गंदे आए, एग्जाम में ऐसा होगा, सीजीएल में प्रीवियस ईयर में ऐसे सवाल पूछे हुए हैं, तो उस सवाल को स्किप करना, पहले राउंड में उसको छोड़ देना, क्योंकि उसमें अगर उलझे तो वो अपना बहुत टाइम खींच ले जाने वाला है ना। तो परसेंटेज गंदे से हो, सत्रह परसेंट, उन्नीस परसेंट, इक्कीस परसेंट, उस सवाल को पहले राउंड में छोड़ दो, आगे चलो, छोटे छोटे अच्छे सवाल सॉल्व करो, बाद में आके सारे कैलकुलेशन वगैरह करना। नेक्स्ट सिक्सटी फाइव ना, सेम परसेंटेज होता है तो फॉर्मूला भी यहाँ पे यूज़ करते हैं, ऊपर भी कर सकते थे, यहाँ पे भी, यहाँ पे करके देख लो। चार हज़ार का सेलिंग प्राइस है दो टीवियों का ईच। हाँ, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला क्या होता है, जब भी ये प्रॉफिट और लॉस सेम हो, सेम सेलिंग प्राइस हो, तो जो भी यहाँ पे परसेंटेज दिया हो, अगर मैं उसको स्मॉल ए से डिनोट करूँ तो ए को स्क्वायर कर दो और सौ से डिवाइड कर दो, उतना परसेंटेज। तो यहाँ पे बीस का स्क्वायर करेंगे तो वो अपने को देगा चार सौ, सौ से डिवाइड कर देंगे मतलब चार और परसेंटेज। ऐसे केस में हमेशा क्या हो रहा होता है, लॉस हो रहा होता है, तो चार परसेंट लॉस, ऑप्शन नंबर ए। ये हो गया अपना डायरेक्ट रिजल्ट। तो बहुत ऐसे सवाल अब तो कम आते हैं, अब तो ज़्यादातर अलग अलग परसेंटेज दिए रहते हैं, तो हम लोग गेन लॉस करके फिर वहाँ पे रेशो मर्ज कर देंगे, उस तरह से सॉल्व कर लेंगे। बाय चांस अगर मूड अच्छा रहा, इस तरह का सवाल दे दिया, तो ये वाला फॉर्मूला फिर हम लोग यूज़ कर लेंगे। ये क्या देता है अपने को, परसेंटेज में देता है ये, यहाँ परसेंटेज भी यहाँ पे जोड़ लो। ए था तो बीस का स्क्वायर करेंगे चार सौ, सौ से डिवाइड करेंगे, चार बचा फोर परसेंट लॉस। हमेशा लॉस होगा जब भी यहाँ पे सेम परसेंटेज दिया हो। सिक्सटी सिक्स, राहुल ने दो साइकिलें खरीदी टोटल पंद्रह सौ रुपये में ना, तो ये पंद्रह सौ रुपये उसका क्या है, कॉस्ट प्राइस है। हमें दोनों साइकिलों का कॉस्ट प्राइस निकालना है। ज़्यादा कैलकुलेशन हो रहा है, हम्म, दो पार्ट में देख लेते हैं, एक पे गेन हो रहा है, एक पे लॉस हो रहा है। बोला क्या, सेलिंग प्राइस दोनों का सेम है ना, सेम सेलिंग प्राइस है, तो उसमें हम इस तरह के मेथड यूज कर लेते हैं। एक पे बीस परसेंट का गेन है, दूसरे पे बीस परसेंट का लॉस है। सेलिंग प्राइस सेम रखना है तो ऑब्वियस सी बात है रेशो मर्ज करना पड़ेगा। इसको चार से मल्टीप्लाई कर दो, इसको छः से मल्टीप्लाई कर दो, तो जो अपने एक्चुअल नंबर्स हो जाएंगे, यहाँ पे चौबीस, यहाँ पे बीस, यहाँ पे चौबीस, यहाँ पे तीस। सेलिंग प्राइस दोनों में सेम हो गई, चौबीस चौबीस। कॉस्ट प्राइस यहाँ पे अलग अलग हो गई। कॉस्ट प्राइस टोटल कितनी है, बीस और तीस, पचास। पचास की वैल्यू किसको करस्पॉन्ड कर रही है, पंद्रह सौ को। जीरो वगैरह कट गया, एक की वैल्यू करस्पॉन्ड करती तीस को। अब किसी की भी निकाल लो एक को, अगर तीस की निकालें तो वो नौ सौ हो जाएगा, बीस की निकाले तो वो छः सौ हो जाएगा। तो एक नौ सौ है, एक छः सौ है, ऑप्शन नंबर बी।
गेन लॉस लिखा, रेशो लिखा, रेशो मर्ज किया, सेलिंग प्राइस सेम कर दिया। अब जो बचा यहाँ पे अलग अलग कॉस्ट प्राइस हो सकती है, दोनों कॉस्ट प्राइस का समेशन 1500 दिया था, यूनिटरी लगाया, आंसर निकाला। ठीक है, स्टेप में प्रॉब्लम आ रही किसी में? 67 sales to printers, selling price दिए दोनों की, सेलिंग प्राइस सेम हो गई। अगर वो यहाँ पे परसेंटेज केवल पूछ लेता है ना कि बताओ उसका गेन या लॉस परसेंट, तो ऑब्वियस सी बात है लॉस ही हो रहा होता क्योंकि परसेंटेज यहाँ पे दोनों सेम है। सिंपल 15 का स्क्वायर करते, 100 से डिवाइड करते, वो अपना आंसर हो जाता है। लेकिन इन्होंने पूछ लिया एक्चुअल वैल्यू मुझे बताओ। अब वैल्यू चाहिए अगर गेन और लॉस की तो उसके अपने, उसके लिए अपने को कॉस्ट प्राइस पता होना चाहिए। कॉस्ट प्राइस अपने को पता नहीं, केवल सेलिंग प्राइस पता है। तो यहाँ पे रेशो मर्ज करने वाली चीज़ को कर लेंगे। 15% को लिख सकते हैं थ्री बाय ट्वेंटी, गेन के लिए हो जाएगा twenty three by twenty, loss के लिए हो जाएगा सेवनटीन बाय ट्वेंटी। इतना अपने को करना अच्छे से आता है। नेक्स्ट क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस दोनों की सेम होनी चाहिए तो इसको 17 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको भी 17 से, इस वाले को 23 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब 23 इंटू सेवनटीन करना है, साइड में लिख लेते हैं 230, तो ये हो जाएगा, 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1 और 2 मतलब 6, तभी हो जाएगा 3 9 और 1। तो यहाँ पे जो अपना रेशो है वो है 391 डिवाइडेड बाय 340। गेन के केस में, लॉस के केस में क्या होगा, 391 डिवाइडेड बाय ये हो जाएगा 4 6 और 0। तो दोनों का रेशो मुझे मिल गया, गेन के लिए 391 अपॉन 340, लॉस के लिए 391 अपॉन 460। अब यहाँ पे हम लोग यूज कर लेंगे इस वाले नंबर का कि दोनों का जो सेलिंग प्राइस है वो 3910 है, मेरा क्या आ रहा है यहाँ पे 391, मतलब सिंपल सी बात है 0 0 लगा देंगे, अपना काम हो जाएगा। 0 यहाँ लगा दो, 0 यहाँ लगा दो, 0 यहाँ लगा दो, 0 यहाँ लगा दो, एक्चुअल वैल्यू मुझे मिल गई। 3910 सेलिंग प्राइस था तो 3400 कॉस्ट प्राइस था। यहाँ से क्या मैं डायरेक्ट कॉस्ट प्राइस निकाल सकता हूँ? निकाल सकता हूँ, यही तो एक्चुअल वैल्यूज हो जाएंगी कॉस्ट प्राइस की।
है ना, यही एक्चुअल वैल्यूज हो जाएंगे कॉस्ट प्राइस की। और फिर उसका, अ, अ, लॉस या गेन कैसे निकालेंगे? हाँ, यहाँ से इस तरह से डिफरेंस देख लो, वहाँ से भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। कितना आ रहा है आपका आंसर? 180। चेक कर लेते हैं। यहाँ पे गेन कितना हो रहा है उसको 510 का इस वाले केस में। यहाँ पे अगर लॉस देखें, अ, लॉस देखें तो, अ, 90 यहाँ पे और फिर छः सौ, छः सौ नब्बे का, दोनों को अगर माइनस कर दें तो 8 0 और यहाँ पे एक, एक सौ अस्सी करेक्ट है। 180 का लॉस है ना। लॉस तो उसको डेफिनेटली होगा क्योंकि परसेंटेज यहाँ पे सेम है, तो 180 यहाँ पे अपना आंसर हो जाएगा। स्टेप्स क्लियर है, बिल्कुल सेम चीज कर रहे हैं। गेन लॉस रेशो लिखा, मर्ज किया, सेलिंग प्राइस सेम होना चाहिए था तो 391 दोनों में बना दिया था, एक्चुअल वैल्यू दी थी 3910 तो उसको यहाँ पे यूज कर लिया। हो सकता है कि, अ, दुगना तिगुना इस तरह का होता तो उसको उसी से नंबर से मल्टीप्लाई कर देते, बेसिकली इसके बराबर करने के लिए। 68, दो साइकिलें बेचता है 7035 ईच, सेलिंग प्राइस सेम हो गया, एक को इतने परसेंट लॉस, एक को इतने परसेंट गेन, ओवरऑल लॉस प्रॉफिट निकालना है। हाँ, दो ऑप्शन तो एलिमिनेट ही हो गए कि नो प्रॉफिट नो लॉस तो होगा नहीं, गेन हो नहीं सकता, तो होगा तो लॉस ही होगा। सेट पैटर्न इस तरह के सवाल में तो, क्योंकि 402 कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ पे अगर गेन लिख लें, यहाँ पे लॉस लिख लें, तो गेन के लिए क्या दिया है 16.67%, स्टैंडर्ड इसका कन्वर्जन कितना होता है 1/6, तो गेन के लिए लिख लेंगे 7/6, लॉस के लिए लिख लेंगे 5/6। सेलिंग प्राइस दोनों की सेम करनी है, मर्ज कर देंगे, 7 से यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, 5 से यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, एक्चुअल जो नंबर्स अपने पास आ जाएंगे, यहाँ पे 35, यहाँ पे 42, यहाँ पे 35 और यहाँ पे 30। यहाँ पे गेन और, अ, यहाँ पे उल्टा करके लिख दिया क्या, अच्छा ये गेन यहाँ पे लॉस है ना, इसको यहाँ पे लिख लो लॉस, यहाँ पे गेन। अब ये सही हो गया 35 30 है ना, क्योंकि सेवन बाय सिक्स था वो गेन पे जाना चाहिए था, फाइव बाय सिक्स जो है वो लॉस पे जाना चाहिए था। ये हो गया अपना सेलिंग प्राइस दोनों का सेम कर दिया, कॉस्ट प्राइस में ये आ रहा है, फाइंड ओवर लॉस, ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस। अगेन यहाँ पे सेम चीज अपन करेंगे, आगे किस तरह से प्रोसीड करें आप।
Yes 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 correct, unitary method लगा देंगे, बिल्कुल सही। थर्टी फाइव, थर्टी फाइव जब एक का सेलिंग प्राइस है तो लॉस कितना है, लॉस भी यहीं पे कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ पे कितना है लॉस, सात का, यहाँ पे गेन कितना है पाँच का, मतलब ओवरऑल लॉस कितने का हो रहा है, दो यूनिट का हो रहा है। तो जब एक की सेलिंग प्राइस पैंतीस है तो ओवरऑल लॉस जो है वो दो यूनिट का हो रहा है। तो जब एक की सेलिंग प्राइस सेवन जीरो थ्री फाइव होती, सेवन जीरो थ्री फाइव, तो ओवरऑल लॉस कितना होता, तो two upon thirty five multiply by seven zero three five, पैंतीस से ये यहाँ पे तो कट ही जाएगा दो बार, फिर एक ज़ीरो और फिर पैंतीस है तो एक बार, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो चार सौ दो लॉस आना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल same standard method. Last step पे बस देख लेंगे कि जब पैंतीस है एक का सेलिंग प्राइस, क्योंकि हर एक का सेलिंग प्राइस दिया था, तो एक का सेलिंग प्राइस जब है तो उतना लॉस आ रहा है दो का, तो एक्चुअल वैल्यूज पे वो कितना आता है, यूनिटरी मेथड। सिक्सटी नाइन वही डेटा है, जस्ट percentage चेंज हो गया। आप कह रहे हो नो प्रॉफिट नो लॉस आ रहा है, सेलिंग प्राइस दोनों का एक दिया है, लॉस हो रहा है बीस परसेंट का, तो उसका फ्रैक्शन इक्विवेलेंट फोर बाय फाइव लिख लेंगे, गेन थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री मतलब गेन के साथ वो देगा four by three. Overall profit loss बताना है। अब यहाँ पे जो सेलिंग प्राइस है वो तो ऑलरेडी सेम है, है ना, कुछ भी यहाँ पे मुझे रेशो मर्ज करने की भी जरूरत नहीं पड़ रही, सेलिंग प्राइस एग्जैक्टली सेम है, तो यहाँ पे जस्ट डिफरेंस में निकाल लूंगा। यहाँ पे एक का गेन हो रहा है, यहाँ पे एक का लॉस हो रहा है, तो ओवरऑल क्या हो रहा है, नो प्रॉफिट नो लॉस, बस यही अपना आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्यों रेशो मर्ज नहीं करनी, नहीं करने पड़ रहे, क्योंकि ऑलरेडी डेटा ऐसा है कि वहां पे सेलिंग प्राइस सेम ही नंबर को करस्पॉन्ड कर रहा है, तो कुछ भी एक्स्ट्रा स्टेप करने की जरूरत नहीं पड़ी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, दो घड़ियां खरीदी चार सौ अस्सी में ना, तो कंबाइंड कॉस्ट प्राइस हो गई है। तो अब ये 19 वगैरह परसेंट ऐसे आने से थोड़ा सा कैलकुलेशन हो जाता है, मल्टीप्लाई वगैरह करना पड़ता है। S P in both the case was same, selling price same है, कॉस्ट प्राइस निकालनी है दोनों घड़ियों की। ऐसा सवाल ऊपर भी किया था, पर वहाँ पे जो परसेंटेज थे वो कन्वीनियंट थे। ये एसएससी का प्रीवियस ईयर का सवाल है, अभी रिसेंट में पूछा हुआ है। ऑप्शन डी आ रहा है आपका, देख लेते हैं। गेन है यहाँ पे 19% का, तो गेन के लिए मैं लिख सकता हूँ, अ, 19% का तो कुछ करेंगे नहीं, तो 119/100 लिख लेते हैं। लॉस है 15% लॉस, तो ये होता है, अ, 17/20, ये हो गया। अब सेलिंग प्राइस अपने को सेम करनी है, तो बस एक ही प्रॉब्लम है यहाँ पे कि 119 को 17 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वही सबसे बड़ा कैलकुलेशन होगा यहाँ पे। तो साइड में इसको लिख लेते हैं, अ, पहले दस, वन वन नाइन को पहले 17 के 10 वाले हिस्से से मल्टीप्लाई कर लें तो 1190। अब इस 119 को 7 से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो स-, सेवन एंड सिक्सटी थ्री, तीन यहाँ पे छः, अ, तीन एक और सात और एक आठ, ये हो जाएगा 3 2 0, यहाँ पे 2, 2023, यहाँ पे लिख लेते हैं 2023, इसका ऊपर हो जाएगा 17 से मल्टीप्लाई करना है तो नीचे हो जाएगा 1700, यहाँ पे इंटू 119 करना है तो ये भी देगा वही 2023, और नीचे 119 को 20 से मल्टीप्लाई करना है तो ये हो जाएगा अपना, अ, 8, एक चला जाएगा 3 2 और एक यहाँ पे 0। ये अपने इसके एक्चुअल रेशियोज बन जाएंगे। 2023, 2023 दोनों का सेलिंग प्राइस सेम हो गया, 1700, 2380 ये इनका कॉस्ट प्राइस है। अब एक्चुअल जो, अ, एक्चुअल सेलिंग प्राइस तो नहीं, यहाँ पे दिया है कंबाइंड कॉस्ट प्राइस, वो 480 के बराबर दिया है, जबकि हमारा कॉस्ट प्राइस कितना आ रहा है यहाँ पे इतना आ रहा है। तो बस इसी चीज़ को, अ, वो, उसके, अ, जैसे पहले एक में किया था, इसको सम करेंगे, वो करस्पॉन्ड करेगा 480 को, इंडिविजुअल वाले की वैल्यू निकाल देंगे। तो पहले इन दोनों को अगर सम कर लें तो समेशन कितना आएगा यहाँ पे, 23 में 17 पहले जोड़ लो, है ना, 23 में 17 जोड़ लेंगे 40 हो जाएगा, 80 यहाँ पे और आ जाएगा, मतलब 4080। 4080 करस्पॉन्ड कर रहा है एक्चुअल जो, अ, अपना कॉस्ट प्राइस है कंबाइंड वो है 480 को। अब किसी भी एक का निकाल लो क्योंकि नंबर्स आ रहे हैं अलग अलग आ रहे हैं ना, 200 200, तो एक काम करते हैं 1700 के लिए निकाल लेते हैं। 1700 के लिए कितना होता, 480 डिवाइडेड बाय 4080 मल्टीप्लाई बाय 1700।
इतना अपना कैलकुलेशन रहेगा। तो ज़ीरो वगैरह यहाँ से कट जाएगा, चार से ये हो जाएगा बारह बार, चार से हो जाएगा वन ज़ीरो टू, दो से तो ये कटेगा ही, तो दो से इसको छः कर लेते हैं, दो से इसको फिफ्टी वन कर लेते हैं, सत्रह से तीन बार जाता है तो ये सौ हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, तीन से ये दो हो जाएगा, बचा कितना दो सौ, तो दो सौ आना चाहिए, एक ही निकाल लेंगे क्योंकि नंबर सारे अलग अलग आ रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर डी ही ऐसा पॉसिबल है। टू थ्री एट जीरो के निकालोगे तो वो टू एट जीरो दे देना चाहिए बस। तो कहाँ से? हाँ वो कट जाएगा। हम्म आ, समझा नहीं मैं कहाँ पे, सेवनटीन अपॉइंट ट्वेंटी, हाँ अच्छा यहीं पे आप कह रहे हो सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, ओके ओके ओके, अच्छा अच्छा इसके टेबल में, ठीक ठीक ठीक, हाँ वो और ज़्यादा बेटर है, वो और ज़्यादा बेटर है। हाँ मैंने ये, हाँ सेवनटीन का वो नाइनटी, ये, ये वाला नंबर मैंने मिस कर दिया इस वजह से, करेक्ट है, वो ज़्यादा बेटर है आपका तरीका, गुड। नंबर्स दिख जाते हैं तो यही फ़ायदा हो जाता है, वरना फिर इतनी गधा मजदूरी करनी पड़ती है। <laughs> चलो बढ़िया। Type fourteen, weighted average alligation. Alligation वाले सवाल किस तरह के दिखते हैं? बढ़िया है, सबसे सही चीज़ है ये और सबसे तेज़ी से सॉल्व होता है अगर एलिगेशन पे कमांड है तो। सेवेंटी वन, एक तिहाई को दस परसेंट के लॉस पे बेचा, बाकी को कितने गेन पे बेचें कि ओवरऑल बीस परसेंट का गेन हो जाए। यहाँ पे बढ़िया यूज़ करेंगे अपनी एलिगेशन की स्केल को। ऑप्शन सी आ रहा है आपका, तो एलिगेशन की स्केल बना लेंगे। कुछ हिस्सा आपने माइन दस परसेंट के लॉस पे बेचा, कुछ हिस्सा आपने एक्स परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा, ओवरऑल आपको बीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए। अब इसके ऊपर वेट लिख लेंगे। एक तिहाई आपने लॉस पे बेचा, एक तिहाई मतलब तीन में से एक हिस्सा, ये बचा कितना, दो हिस्सा, वो इसके पास चला जाएगा बस। अब ये दो जो होता है वो किसको करस्पॉन्ड करता है, ये वाले डिस्टेंस को ना, ये जो आता है यहाँ पे, ये वन आता है यहाँ पे, क्रॉस मल्टीप्लाई होता है। दो की वैल्यू किसे करस्पॉन्ड कर रही है, माइनस टेन से ट्वेंटी, गैप कितना आएगा तीस का, एक की वैल्यू हो जाएगी पंद्रह, तो एक की जो वैल्यू है वो क्रॉस होके यहाँ पे आती है, मतलब ये वाला हिस्सा। बीस से पंद्रह और आगे जाना है तो पैंतीस बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी। सेवेंटी टू बिल्कुल वैसा ही सवाल है।
ऑप्शन डी आ रहा है। तो कुछ हिस्सा बीस परसेंट पे बेचा, कुछ हिस्सा एक्स परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा, ओवरऑल बीस परसेंट का मुझे पूरे पे गेन चाहिए। वन फोर्थ मतलब चार में से एक हिस्सा इसके पास जाएगा तो तीन हिस्सा इसके पास चला जाएगा। तीन की वैल्यू क्या है, माइनस ट्वेंटी से ट्वेंटी, मतलब चालीस को करस्पॉन्ड कर रही है। तो तीन की वैल्यू करस्पॉन्ड कर रही है चालीस को, एक की वैल्यू किसको करेगी, फोर्टी अपॉन थ्री को। ये वैल्यू पॉजिटिव वैल्यू आ रही है, इसके आगे अपने को जोड़ना है तो बीस से तो ये नंबर डेफिनेटली बड़ा ही होगा ना, तो ये तो हो नहीं सकता। प्लस यहाँ पे ये देखें तो पूरी तरह से डिवाइड होगा नहीं है ना, कुछ डेसिमल्स में अपने को देगा और वन बाय थ्री आएगा, मतलब पॉइंट थ्री थ्री तो होगा ही होगा। ऑप्शन में केवल एक ही में ऐसा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी। ये कितने, ये हो जाता कितना, थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री करके ऐसा कुछ अपने को देता, thirteen into three thirty nine होता है, वन बचता तो वो पॉइंट थ्री थ्री देता रहता, तो बीस प्लस थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री, तो इस तरह से ये अपना आंसर बन जाएगा। सेवेंटी थ्री, आपकी बार बस वैल्यू दे दी है, ऑप्शन ए आ रहा है। तो एलिगेशन की स्केल बनाएंगे, दो तिहाई जो हिस्सा था उसको छः परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा, तो दो का वेट यहाँ पे डाल देंगे, तीन में से एक बचा यहाँ पे डाल देंगे। अब यहाँ पे लगा सकते हैं माइनस थ्री से लेके छः, टोटल नौ का गैप है, और यहाँ पे एक और दो, मतलब तीन जो है वो करस्पॉन्ड कर रहा है किसको, नौ को, एक करस्पॉन्ड करेगा किसको, तीन को, एक यहाँ पे आएगा आ, ना, या फिर दो यहाँ पे, कैसे भी इसको देख लो। अगर एक को यहाँ पे देखें तो छः से अपने को पीछे जाना है तीन, मतलब यहाँ पे जो अपना एक्चुअल वैल्यू होगी वो होगी थ्री परसेंट की, ये होगी थ्री परसेंट की। तो अब ये थ्री परसेंट जो है वही ओवरऑल मेरा प्रॉफिट है, तो ये थ्री परसेंट किसे करस्पॉन्ड कर रहा है वैल्यू की टर्म में, फाइव फोर्टी को। एक परसेंट किसे करता, एक सौ अस्सी को। हंड्रेड परसेंट क्या होता, पूरे का कॉस्ट प्राइस, तो हंड्रेड परसेंट के लिए दो जीरो और लगा देते। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। ये वाले सवाल बड़े मज़ेदार रहते हैं, आराम से सॉल्व होते हैं।
एक तिहाई को पंद्रह परसेंट, एक चौथाई को बीस परसेंट और बचे हुए को चौबीस परसेंट प्रॉफिट पे। कॉस्ट प्राइस निकालनी है टोटल की। जब दो क्वांटिटी रहेगी तो एलिगेशन लगाएंगे, तीन हो जाएगी तो वहाँ पे वेटेड एवरेज लगा देंगे। तीन सौ दस चेक कर लेते हैं। एक तिहाई कमोडिटी है और वन फोर्थ है, तो यहाँ पे पहले तो उसका एलसीएम देख लेंगे बारह, है ना। बारह के हिसाब से आप देखेंगे कि कुछ हिस्सा आपने पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा, कितना, बारह का एक तिहाई मतलब चार, प्लस फिर कुछ हिस्सा आपने बीस परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा, बारह का एक चौथाई मतलब तीन, तीन से इसको मल्टीप्लाई करना है, प्लस बचा हुआ चौबीस परसेंट, बारह में से चार यहाँ तीन यहाँ सात हो गए, मतलब पाँच बचा, और डिवाइड करेंगे टोटल कितना था बारह, बारह से करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, ये अपना ओवरऑल इफेक्टिव परसेंटेज अपने को दे देगा। तो ये होता है साठ, ये भी साठ, और यहाँ पे एक सौ बीस, मतलब बारह से अगर करें तो ये हो जाता कितना पाँच परसेंट, ये भी हो जाता पाँच परसेंट, ये हो जाता दस परसेंट, मतलब ओवरऑल जो गेन हो रहा है उसको वो हो रहा है बीस परसेंट का। बीस परसेंट की वैल्यू आपको दे रखी है प्रॉफिट की सिक्सटी टू, हंड्रेड परसेंट निकाल लेंगे, मतलब दोनों जगह पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा ना। सिक्स फाइव थर्टी और टेन मतलब तीन सौ दस सही है बिल्कुल, ऑप्शन नंबर सी। तो जब दो क्वांटिटी हो तो वहाँ पे वेटेड एवरेज लगा दो, सॉरी एलिगेशन लगा दो, और जब दो से ज़्यादा हो, तीन हो चार हो, तो वहाँ पे वेटेड एवरेज लगा दो। सेवेंटी फाइव, नंदू ने बीस दर्जन अंडे खरीदे फोर्टी एट रुपीज़ पर डजन के हिसाब से, आठ डजन बेचे दस परसेंट प्रॉफिट पे, बारह डजन बीस परसेंट प्रॉफिट। हाँ ये तो आसान हो गया, आठ बारह बीस टोटली दे दिया उन्होंने तो। आप कह रहे हो सोलह परसेंट। वेट के हिसाब से देखें तो आठ डजन दस परसेंट पे, बीस डजन जो है वो बीस परसेंट पे, और भी जो सेंटर वाली वैल्यू वो अपने को निकालनी। तो वेट जो है उनको हम आपस में हमेशा सिंप्लीफाई कर सकते हैं। चार से इसको कर दो दो बार, चार से इसको कर दो तीन बार, तो वेट हो गया दो, यहाँ पे हो गया तीन। अब इसके हिसाब से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। दस से बीस से लेके दस गैप है दस का, है ना, मतलब पाँच की वैल्यू करस्पॉन्ड कर रही है दस को, एक की वैल्यू करस्पॉन्ड करती दो को, तो तीन की वैल्यू करती छः को, दस में छः जोड़ देंगे सोलह परसेंट सही है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है।